Mohbat Insan Se Ho तो कहते हैं कि ज़िंदगी बन जाती है। मोहब्बत इंसान से हो तो कहते हैं ज़िंदगी बन जाती है, पर वही मोहब्बत अगर माँ बाप से हो तो वो बंदगी बन जाती है। मैं सब कुछ हूँ जब तक वो मेरे साथ है, मैं सब कुछ हूँ जब तक वो मेरे साथ है, वरना उनके बिना तो हमारी क्या ही औकात है। Hello everyone, first of all my name is Ridhima Jaggi and हम सब ने सुना होगा कि जीने के हैं चार दिन, ज़िंदगी चार दिन की, but today I am going to prove this wrong. Like मेरा परसेप्शन ये है, ज़िंदगी के चार दिन नहीं, चार सीज़न बोलना चाहिए। जब हमारा बड ब्लूम करता है, that is our childhood. After that youth in the summer, that is full of energy, and उसके बाद चीज़ें थोड़ी स्टेबल, थोड़ा पीसफुल होने लगता है, that is winters and adulthood. And finally the autumn season, जहाँ tree start shedding their leaves. तो एक सिंपल सा रूल है, हम लोग टू वे कॉन्वर्जेशन करेंगे। जिस भी पॉइंट पर आप मुझसे रिलेट कर पाएँ, एक बार स्माइल कर देना, एंड we will see कि इन पाँच मिनट में कितनी स्माइल स्प्रेड होती हैं। ठीक है, तो जब फूल खिले बसंत के तो एक बीज हमने भी बोया था। जब फूल खिले बसंत के तो एक बीज हमने भी बोया था। बड़े होकर दिन में टीचर और शाम में डॉक्टर बनेंगे, ऐसा एक छोटा सा ख्वाब सजोया था। जब टीवी का स्विच चलाते ही सारी टेंशनों का केबल कट जाता था, जब बस कट्टी बोलते ही ज़िंदगी से सारे मनहूसों का साया हट जाता था। अच्छा, एक क्वेश्चन, हमारा बचपन कैसा था? जैसा बचपन होना चाहिए ना, बिल्कुल वैसा था। रोते थे तो चुप कराने के लिए खिलौना मिलता था, फ़ोन नहीं। और इस यूट्यूब में भी तो माँ की लोरी जैसा सुकून नहीं। बचपन में सोचते थे कि बड़े होने का बस एक मौका दो, और अब जब बड़े हो गए तो कहते हैं कि मुझे बस मेरा बचपन लौटा दो। कोई लौटा दो वो बचपन जहाँ ना कोई ज़रूरी था ना किसी की ज़रूरत। जब होठों पे मुस्कान थी, कंधों पर बस्ता था, सुकून के मामले में वो ज़माना कितना सस्ता था। आज मन में एक बात आई है, और ये क्या देखा कि बचपन के बसंत में अचानक से बरसात आई है, और बरसात भी ऐसी कि पूरा अंधेरा छाया है। यूँ लगता है मानो किसी भोले कैदी पर जवानी ने सख्त पहरा लगाया है। बचपन का दौर इस जवानी में खो गया, और ये जवानी का दौर लोगों की कहानी में खो गया। ये मत करो वो मत करो, ये सुन सुनकर अब थोड़ा सा दिल मनमानी को हो गया। <laughs> ठीक है, करियर बना लेंगे, पर थोड़ी यादें तो बनाने दो। ठीक है, करियर बना लेंगे, थोड़ी यादें तो बनाने दो। पता है ना कि फ्यूचर जनरेशन चाचा चौधरी नहीं सुनेगी, तो हमें उन्हें अपनी ही कहानियाँ सुनाने दो। स्कूल से कॉलेज, स्कूल से कॉलेज और कॉलेज से जॉब, ज़िंदगी की गाड़ी इतनी तेज़ चलने लगी। लगता है मौसम सर्दी का आया है, लगता है मौसम सर्दी का आया है, जो शामें इतनी जल्दी ढलने लगी।
अब नौकरी भी लग गई, जिम्मेदारियां भी संभाल ली, उस दौर पर आ गई ज़िंदगी के कि तकलीफ़ हो तब भी ना कोई पूछे हमारा हाल भी। सारा दिन घर का काम करना माँ का ही तो काम है, और ये घर से दूर रहकर पैसे कमाने में ही तो पापा का आराम है। ये सोचा ही किसने कि कभी वो भी सोचते होंगे, अब क्या बाकी रह गया करना कोई तो बता दे। अब क्या बाकी रह गया करना कोई थोड़ा सा तो बता दे, जितना किया आज तक सबका उसका थोड़ा सा ही हिस्सा कोई तो जता दे। जब खुद की फैमिली के साथ सेटल हो गए तो एक ख्याल अपने पेरेंट्स का आया कि मैंने उन्हें रोता देखा, मैंने उन्हें रोता देखा, हंसते देखा, अपने ख्वाहिशों पर ताला कसते देखा, मेरे हर छोटे से छोटे ख्वाब को उनकी आंखों में बसते देखा। सारी उम्र निकाल दी, लोग क्या कहेंगे, इसे कैसा लगेगा, उसे कैसा लगा। मैं अब थोड़ी तवज्जो खुद को देना चाहता हूँ, पर लग रहा है मानो वक्त की कमी है। जिस पर सबको एकजुट होकर देखना चाहता था, आज देख रहा हूँ कि बट रही वो ज़मीं है। पर मैं जा रहा हूँ तो क्या हुआ, चलती का नाम ज़िंदगी है। बहुत जिया लोगों के लिए, अब उस रब की करनी बंदगी है। जब चला जाऊँगा यहाँ से तो चार लोग कंधा देने तो ज़रूर आएंगे, पर उसके आगे तो मेरे अपने भी मेरा साथ नहीं दे पाएंगे। जैसे पतझड़ में पत्ते गिरते हैं तो नज़ारा कितना सुंदर होता है ना। जब पतझड़ में पत्ते गिरते हैं तो कितना सुंदर नज़ारा होता है ना, वैसे ही एक आता है और एक जाता है, यही तो उसके साथ फिर दोबारा होता है ना। मुझे पता है कि चार दिन काफ़ी नहीं है जीने के, इसलिए मैंने उन्हें चार सीज़न बना दिया। मुझे पता है चार दिन काफ़ी नहीं है जीने के, इसलिए मैंने उन्हें चार सीज़न बना दिया। बड़े होने की जल्दी में हम में से कितनों ने अपना बचपन और बचपना गंवा दिया। अभी भी देर नहीं हुई, चलो आज हम सब अपने आप से एक वादा करते हैं, ये लोगों का डर थोड़ा सा कम करके अपने बचपने को थोड़ा ज़्यादा करते हैं। एक मैसेज एक हसीन धोखेबाज के लिए। एक रोज़ मुझसे मिल, आंखों में आंखें डाल कर, हाथ मिला ए बेईमान, एक आखिरी बार मुझसे बात कर। लो मान लिया हर दफ़ा तुझे कोसा है मैंने, लो मान लिया हर दफ़ा तुझे कोसा है मैंने, तेरे दुश्मन के पास आ गया और तेरा तोड़ा भरोसा है मैंने। कोई सुबह तो खिलेगी, कोई शाम फिर ढलेगी, पर तू फिर भी पहले जैसी नहीं चलेगी। आज इस सबको छोड़कर शुरू किया है नया सफ़र, एक रोज़ मुझसे मिल, आंखों में आंखें डालकर, हाथ मिला ए बेईमान, एक आखिरी बार मुझसे बात कर। इन रियल ज़िंदगी एक दगाबाज है, कल है या नहीं ये एक बहुत बड़ा राज है। तो जी लो ना यार अच्छे से हर पल, at the end of the day मिल ही जाएगा हर प्रॉब्लम का हल। पतझड़ तो गया और ले गया है जीवन मेरा, पतझड़ तो गया और ले गया है जीवन मेरा, बचपन बसंत सा और गर्मी सी ये जवानी, सर्दी की ठंडक ने आखिर पूरी कर दी मेरी कहानी। जी लिया था हर लम्हा, खुशहाल था मेरा हर समा, ज़िंदगी के ये चार सीजन्स ने एक पल भी ना रहने दिया तन्हा। आप सभी को अलविदा कहना आसान नहीं, इसलिए महज मैं तेनू फेर मिलांगी कह के जा रहे हैं। माना कि ये रास्ता आज आसान नहीं, माना कि ये रास्ता आज आसान नहीं, पर याद रखना कि रास्ते के उस पार आपके लिए बहुत से सुनहरे मौके आ रहे हैं। Thank you so much.